नमस्कार दोस्तों, आज हम आई फ्लोटर्स के ऊपर वीडियो बना रहे हैं। तो यह वीडियो हम अपने व्यूवर्स के कहने पर बना रहे हैं। तो आई फ्लोटर्स, जैसे मेरी ये आंख है, इसके काले रंग का आपको मेरा जो आंख में लेंस दिख रहा होगा और इसके पीछे रेटिना होता है और रेटिना और लेंस के थोड़ा अंदर बीच में, यानी आंख के और रेटिना के बीच में एक गाढ़े रंग का तरल पदार्थ उसमें भरा रहता है, जिसको हम vitreous chember बोलते हैं। अगर इसमें इस कुछ प्रकार की गड़बड़ी आ जाए और फाइबर उसमें बनने लगें और रेशेनुमा, तो जब हम देखते हैं तो उसमें फ्लोटर्स जैसा दिखाई देता है। तो आज हम आई फ्लोटर्स के ऊपर वीडियो बनाएंगे। तो आंख के अंदर vitreous chember में जल जैसा गाढ़ा द्रव भरा रहता है। यह गाढ़ा द्रव पानी, कोलेजन यानी एक प्रकार का प्रोटीन और हाइलोरोनिन यानी एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट से बना होता है। जब आंख में चोट लगती है तब आंख के पास में कुछ गुच्छे नुमा यानी जो फाइबर के गुच्छे होते हैं, यानी तार जैसा कुछ निर्माण करते हैं, गुच्छे या तारों जैसा निर्माण, ये आंख से गुजरने वाली कुछ रोशनी को अवरुद्ध कर देते हैं। दूसरे शब्दों में कहें, जब आंख में चोट लगती है तब इस तरीके की समस्या होने के चांसेस रहते हैं। या फिर डायबिटीज़ वाले जो मरीज हैं उनको, या फिर मायोपिया वाले जो पेशेंट हैं जिनको मायोपिया की समस्या है, या फिर इंट्राकुलर इन्फ्लामेशन की समस्या है, या फिर ट्रॉमा की स्थिति है, या फिर प्रीवियस आई सर्जरी, या कभी आपने आंख की सर्जरी कराई है, चाहे मोतियाबिंद के चलते हो, चाहे काले मोतियाबिंद के चलते हो, या फिर आंख में कभी एक्सीडेंट के चलते, या फिर किसी ने घूंसा या लात मारा है, या फिर कोई चीज़ आंख से टकरा गई है, तो इस कंडीशन में, या फिर फैमिली हिस्ट्री, अगर आपके माता-पिता या फिर आपके जो पूर्वज हैं उनमें इस तरीके की आंखों से जुड़ी समस्या है रही है, जैसे रतौंधी हुआ, या फिर उनकी आंखें जल्दी धीरे-धीरे कमज़ोर हो जाती है और चश्मे लग जाते हैं, तो अगर आप, आपकी फैमिली बैकग्राउंड में इस तरीके की प्रॉब्लम रही है, कहने का मतलब जेनेटिक रीजन के चलते भी आपको यह समस्या हो सकती है, वंशानुगत जिसको हम बोलते हैं। तो ये समस्याएं होने के की वजह से भी आई फ्लोटर्स कभी कभार आंखों में बनने लगता है। तो इसके कई रीज़न हैं। मुख्य कारण चोट लगना सबसे ज़्यादा आंख में आई फ्लोटर्स का कारण बनता है। तो कुछ समय बाद आंख में, आंख के भीतर कोलेजन फाइबर के गुच्छे और तारों का निर्माण होता है। ये आंख से गुजरने वाली कुछ रोशनी को अवरुद्ध कर देते हैं और रेटिना पर छोटी-छोटी जो छायाएं हैं वो बनने लगती हैं, जिसको हम फ्लोटर्स के रूप में देखते हैं। अगर हम नीले खुले आकाश की तरफ देखें तो जब हम जो आँख है, जैसे मैं ऊपर की तरफ देखूंगा तो वो जो फ्लोटर्स हैं ऊपर की तरफ जाएंगे। जैसे जैसे मैं धीरे धीरे अपनी आँख को, पलक को और आँख को नीचे की तरफ लाऊंगा तो वो नीचे की तरफ ज़मीन में ऐसा दिखाई देगा आपको, या फिर सफ़ेद जो दीवार है उस पर भी देखने पर आपको फ्लोटर जैसा दिखाई देगा। तो यह समस्या आँख के पिछले हिस्से में सूजन या फिर फटा हुआ रेटिना, चाहे चोट की वजह से हो, चाहे अन्य कोई रीजन है, कोई चीज़ आपसे टकराई है, तो उस कंडीशन में कभी-कभी जो आँख का जो रेटिना है वो फट जाता है और फ्लोटर्स जो आँखों में क्या है बनने लगते हैं, फाइबर का निर्माण होता है और देखने पर हमारी जो छाया है, जिस जगह पर जिस तरीके का फ्लोटर्स बनेगा उस तरीके की जो छाया है वो दिखाई देगी, जिसको हम फ्लोटर्स के नाम से जानते हैं। और सूजन एक इसका मुख्य कारण है। और जो आँख में आपको इस तरीके की दवाएं, यानी आपने ऑपरेशन कराया या कुछ इस तरीके के इंजेक्शन आते हैं जिसको आँख में डाला जाता है, उसके चलते भी आपको यह समस्या हो सकती है। सर्जरी, दूसरा डायबिटीज़ वाले मरीज़ की अगर जो डायबिटीज़ का स्तर है वो बढ़ गया है तो इस कंडीशन में भी नसों पर प्रभाव पड़ता है, चाहे हाथ पैर सिर और आँख के अंदर भी जो नसें हैं वो पाई जाती हैं, तो उनमें इस तरीके के धब्बे यानी फ्लोटर्स जैसी चीज़ बनने के चांसेस रहते हैं। तो हमको आई फ्लोटर्स के बारे में जानने से पहले हमको कुछ टॉपिक आंखों से जुड़ी जो चीज़ है वो हमको मालूम होगा होना चाहिए, या आपने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा। जिन लोगों में सही तरीके से इलेवेंथ और ट्वेल्थ में स्टडी की है यानी पढ़ाई की है तो उनको समझ में आ जाएगा। अगर हम इस वीडियो को अगर ज़्यादा लंबा करेंगे तो एक या डेढ़ घंटे का वीडियो बनेगा। तो हमको नेत्र में फोटोरिसेप्टर के बारे में जानकारी होनी चाहिए। दूसरा, स्क्लेरोटिक और रक्त पटल यानी कोरोइड क्या है और रेटिना क्या है और आंख के अंदर लेंस का क्या काम है और vitreous chember kya hai, histology of retina, Rods और पॉन्ड्स और bipolar neurons, working of eyes और दृष्टि की रासायनिक व्याख्या यानी संरचना के बारे में हमको जानकारी होनी चाहिए। तो इनका क्वेश्चन था कि हमें किस तरीके की दवा हम इस तरीके के जिन लोगों में आंख में काले निशान या फिर फ्लोटर्स जैसी चीज़, आई फ्लोटर्स जो है बन रहे हैं, तो किस तरीके की दवा दे सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि एक मरीज को एक ही तरीके की दवा हम दे दें, तो उनकी उनको किस तरीके की प्रॉब्लम है, जैसे सूजन की वजह से अगर ये दिक्कत आई है या फिर आँख में चोट लगी है या फिर आपने ऑपरेशन कभी आँख का करवाया है उसके बाद में आपको इस तरीके की समस्या हुई है, या आप डायबिटीज़ वाले मरीज़ हैं, तो अलग-अलग मरीजों के लिए अलग-अलग तरीके की दवा दी जाएंगी। एक कॉमन दवा होगी जैसे कि आँख में डलने वाली ड्रॉप, तो आँख में डल डलने वाली ड्रॉप कई तरीके की मार्केट में उपलब्ध हैं, तो ब्रांडेड दवा ही आँख में आप यूज करें। जो हल्की या फिर जेनरिक दवाएं हैं, सस्ती क्वालिटी की दवाएं हैं, और उनका रिजल्ट ज़्यादा अच्छा नहीं होता। तो अच्छी जो दवा होंगी उनमें जलन कम होगी और किसी भी आयु वर्ग के लोगों को हम डाल सकते हैं और उसका रिजल्ट भी अच्छा मिलता है। तो लुब्रेक्स ड्रॉप के मैंने ऊपर वीडियो बनाया था, तो इस ड्रॉप को हम दिन में तीन बार सुबह, दोपहर, शाम यानी सोने से पहले हम डाल सकते हैं। अगर आप काम करते हैं कहीं पे भी, अगर दिन में फ्री नहीं रहते हैं तो रात के समय पे भी आप इसको पंद्रह दिन या एक महीने इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा, अगर आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है तो सेवन गोल्ड कैप्सूल या फिर कॉक्यूफोर्ड के ऊपर जो वीडियो बनाया था जिसके अंदर coenzyme Q ten, lycopene, selenium, omega three fatty acid इस तरीके की चीज़ें दी होंगी, या फिर जिनमें जो मल्टीविटामिन या मल्टी मिनरल्स इस तरीके की चीज़ें अगर दिया हो और ब्रांडेड कैप्सूल हो तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर मल्टी बॉक्स फाइव जी के नाम से कैप्सूल आता है, सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल होगा, तो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और वो ड्रॉप डाल सकते हैं। अगर सूजन है तो सूजन के लिए सेराटियोपेप्टिडास टैबलेट आती है, उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और खाने में जैसे सिट्रिक फ्रूट जूस है और अन्य जो चीज़ें हैं, हरी साग सब्जी हैं, उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे आई फ्लोटर्स के लिए कोई सटीक तरीके की दवा इस तरीके की नहीं है कि आप अंदर से उस तरीके की प्रॉब्लम को जड़ से ठीक कर दें, पर धीरे-धीरे इस तरीके की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए समय लगेगा। मेंटली प्रॉब्लम के चलते भी आपको यह समस्या हो सकती है, जैसे माइग्रेन, डिस्थीमिया, सीजोफ्रेनिया और पार्किंसंस वाले रोगी। तो इसमें होता क्या है, जो डिप्रेशन वाला मरीज है, गाबा और सेरोटोनिन जो ब्रेन केमिकल हैं उनमें जो संतुलन है वो सही नहीं होने के चलते इस तरीके के मरीज को दिमाग का फीवर है वो आता रहता है, गुस्सा, चिड़चिड़ा स्वभाव। तो आँखों की भी जो हमारी नसें हैं वो ब्रेन से जुड़ी रहती हैं और जो भी हम चीज़ आँख से देखते हैं उसका सही डिसीजन यानी वो कौन सी चीज़ हम देख रहे हैं वो ब्रेन ही उसको डिसाइड करता है। तो इस तरीके के मरीजों को भी आँखों की कमजोरी और ये चीज़ें हो सकती हैं, डायबिटीज़ वाले मरीजों को भी के अलावा। तो ऐसा नहीं है, उनने पूछा था जो हमारे व्यूअर्स हैं कि किस तरीके की दवा दें, तो कोई एक दवा इस तरीके की नहीं है। अगर मरीज़ को मालूम चल जाए हमें कि उसके आँख में कभी चोट लगी है, सूजन है, तो उस तरीके की दवा दी जाएगी। कॉमन जो दवा है आँख में ड्रॉप डालने वाली तो लुब्रेक्स ड्रॉप है और विटामिन ई, बहुत सारी चीज़ें। बॉडी को वैसे हर तरीके की चीज़ चाहिए होती है। अगर आपकी बॉडी में किस तरीके की चीज़ की कमी है तो उसके लिए आप ब्लड जो जांच है, ब्लड टेस्ट करा सकते हैं और इस तरीके की प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप सुबह उठकर ताज़े पानी से आंख धोइए, यानी इस तरीके का पानी नहीं कि आपने फ्रिज से उठाया और आंख आपने धो ली, या फिर इस तरीके की कई लोगों के यहाँ पे समर यानी मोटर लगी होगी जिससे पानी भरते होंगे। तो कई अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग तरीके का पानी आता है, उसमें किसी भी तरीके का हार्मफुल चीज़ ना निकल रही हो। तो ताज़े पानी से सुबह आँख धोना है। धोने के बाद में आपको हरी साग सब्जी जितना आप खा सकें सलाद के रूप में, चाहे कैसे भी पत्तेदार कच्ची सब्जी आप खा सकते हैं, पालक और और पत्तेदार सब्जियां हैं कच्ची भी खा सकते हैं, जैसे पत्ता गोभी गोभी है, चुकंदर भी हम खा सकते हैं। तो जितनी हरी साग सब्जी आप खा सकते हैं उतनी आप खाइए। और जूस, सिट्रिक फ्रूट जूस का भी इस्तेमाल हम पर डे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें यानी जो भी ठंडी चीज़ है उसका आप सेवन करेंगे तो आँख में जो ऑक्सीजन का स्तर है वो बढ़ेगा, ब्लड और आँख तक वो यानी ब्लड के ज़रिए आँख के माध्यम से या फिर आँख की जो नसें हैं उसके ज़रिए आपको जो आँख से जुड़ी जो समस्याएं हैं धीरे धीरे कम होंगी। ऐसा कोई दवा नहीं है कि केवल आपने बोल दिया कि आई फ्लोटर्स की मेरे को समस्या है तो उस तरीके की दवा कोई दे दे और आपकी वो प्रॉब्लम जड़ से ख़त्म हो जाए। तो बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।